तो हम बात कर रहे थे Rahu के बारे में। Rahu अगर आपके D9 Chart में विभिन्न भावों में स्थित होते हैं तो ये आपको क्या परिणाम दे सकते हैं। तो इस वीडियो में जानेंगे 9th house के बारे में। अगर आपके D9 Chart में 9th house में Rahu स्थित है तो ये आपको क्या रिजल्ट दे सकते हैं। देखिए, 9th house में Rahu का आना आपके लिए थोड़ा अलग हो सकता है। ये Rahu आपको आपके धार्मिक विचारों से थोड़ा अलग हटकर दिखा सकते हैं। आप किसी दूसरे धर्म में ज़्यादा रुचि लेने लगेंगे, आप अपने विचारों को छोड़कर किन्हीं दूसरे विचारों को अपनाने लगेंगे। आप हो सकता है दूसरे कल्चर के प्रति ज़्यादा आकर्षित हों। Rahu इसी तरह की अप्रोच को आपकी मैरिज लाइफ में भी दिखाता है। हो सकता है कि आप की जो मैरिज हुई है वो इंटरकास्ट हुई हो या वो इंटर रिलीजन हुई हो, या आपकी मैरिज होने के बाद कुछ ऐसा हो सकता है कि आप जो फॉरेन कल्चर है उनका अध्ययन करने में लग जाएं और आपके जो दार्शनिक विचार हैं, जो आपके कुछ इस प्रकार के जो कुछ फर्म आइडियाज़ हैं जिनके ऊपर आप अभी तक चल रहे थे, आप उनको बदलने को देखेंगे। Rahu की ये स्थिति आपकी मैरिज के बाद आपके फादर के लिए भी ये दिखाती है कि आपके फादर के भी बहुत सारे फॉरेन टूर हो सकते हैं और मैरिज के जस्ट बाद आपको भी कोई विदेश यात्रा करनी पड़ सकती है। ये विदेश यात्रा आपके कोई धार्मिक पर्पज या आपके कोई एजुकेशनल पर्पज के लिए हो सकती है। Rahu का यहाँ पर आना आपको एक अलग प्रकार की कोई ऐसी अलग कुछ क्रिएटिविटी दे सकता है या ऐसी अलग कोई अप्रोच दे सकता है, ऐसी थिंकिंग दे सकता है जिसके माध्यम से आप कुछ अलग करने को देखें। तो आप मैरिज से पहले और मैरिज के बाद दोनों तरफ आप बिल्कुल एक डिफरेंट अप्रोच के व्यक्ति होंगे। आपका सोचने का तरीका बिल्कुल डिफरेंट होगा। Rahu अगर यहाँ पर बहुत ही अच्छी स्थिति में है तो आपकी जो उच्च शिक्षा है वो काफ़ी अच्छी हो सकती है मैरिज के बाद। Rahu का यहाँ पर होना यह दिखाता है कि आप हमेशा विदेश यात्रा करते रहेंगे, भले आपका विदेश में सेटलमेंट हो या ना हो। इसके अलावा आपको कुछ ऐसे विचार देता है Rahu, आप अपने आप को फोर्स करते हैं 9th house के प्रति, आप पूजा पाठ करने के प्रति या कोई और डिफरेंट प्रकार का कोई भी कार्य करने के प्रति आप अपने आप को खुद को फोर्स करते हैं, आप खुद की गलतियां निकालते हैं और उसके हिसाब से आगे बढ़ते हैं। तो Rahu एक स्ट्रॉन्ग आपको विल देता है, एक ऐसी स्ट्रॉन्ग पावर यहाँ पर दे रहा है Rahu, जिसकी वजह से आप 9th house के कार्यों को करके बहुत ज़्यादा कुछ हासिल कर सकते हैं जीवन में। अब ये स्थिति में आपका जो पार्टनर होगा वो एक अलग अप्रोच लेके या वो एक अलग प्रकार की थीम लेके आपके लाइफ में आ सकता है। ऐसा पार्टनर आपको हमेशा जो रिलीजियस व्यूज हैं उनके प्रति अट्रैक्ट करेगा, वो आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगा। और ये अप्रोच ये भी दिखाती है कि आपका जो Rahu है वो कहीं ना कहीं आपको आपके लक में बहुत ज़्यादा सहायता कर सकता है। अगर Rahu की स्थिति खराब हो तो आपके फादर के साथ आपके रिलेशन बिगड़ना, आपको सही प्रकार से किसी की सलाह नहीं मिल पाना या आपके अपने गुरुजनों के साथ आपके रिलेशंस बिगड़ना, इस प्रकार की स्थितियां हो सकती हैं। अगर Rahu खराब स्थिति में है तो आपके फादर के भी हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं।
यहाँ Rahu का आना, अच्छी स्थिति में आना आपके फादर के लिए भी लक में वृद्धि करेगा। आपके फादर का जो कैरियर है उसको बहुत ज़्यादा ऊंचाई ये Rahu दे सकता है आपकी मैरिज के बाद। तो ऐसा Rahu जब भी हो, जातक को कोई ना कोई अलग प्रकार से उसको ट्राई करना चाहिए, कोई डिफरेंट अप्रोच उसको अपनानी चाहिए, विशेषकर रिलीजियस मामलों में। तो ऐसे जातक की बहुत सारी ऐसी यात्राएँ होंगी, उसकी डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में उनके कल्चर को जानने के लिए, वहाँ के लोगों के साथ मिलने जुलने के लिए उनकी कुछ यात्राएँ ज़रूर होंगी। और इवन यहाँ पर ऐसे जातक हैं, कई बार फॉरेन में जाके बस भी जाते हैं, जिनको किसी विशेष देश का कल्चर पसंद हो वो वहाँ जाके रहने लगते हैं। तो ऐसा भी हो सकता है आपको कोई कंट्री का कल्चर पसंद आता हो, आपको कोई कंट्री के लोग ज़्यादा पसंद आते हों और वहाँ की जो कल्चर है वो आपके बिल्कुल दिल में बैठ गई हो, तो हो सकता है कि आप वहाँ जाके रहने लगे और वहाँ के कुछ ऐसे आइडियाज, ऐसे वहाँ के रीति रिवाज हो सकते हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आते हों, आप उनको बहुत ज़्यादा लाइक करते हो। तो ऐसा Rahu आपको कोई ना कोई रिसर्च करने को भी ये अप्रोच दे सकता है। मैरिज के बाद आप विभिन्न जो संस्कृतियां हैं, जो कल्चर हैं, उनके बारे में अलग-अलग अध्ययन करके कोई रिसर्च कर सकते हैं। ये आपके उच्च अध्ययन के लिए काफ़ी अच्छा होगा। अगर आप ह्यूमैनिटीज़ में हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा सहायता यहाँ Rahu उच्च अध्ययन में कर सकते हैं। ये Rahu की स्थिति ये भी दिखाती है कि आप अपने धर्म के प्रति थोड़ी कट्टर भावनाओं वाले भी हो सकते हैं। तो आपका जो जीवन साथी होगा, जीवन साथी आपके लिए काफ़ी लकी होगा, आपकी मैरिज आपके लिए काफ़ी लकी हो सकते हैं। इवन आपके लिए जो आप विदेश यात्रा करेंगे, आप जो दूर के टूर करेंगे, वो आपके लिए काफ़ी लकी साबित हो सकते हैं। तो आपका फोकस मेनली 9th house पर ही आएगा मैरिज के बाद। और 9th house को जितना आप स्ट्रॉन्ग करेंगे, जितने आप 9th house से रिलेटेड काम करेंगे, उतने ही बहुत जल्दी बदलाव आपकी लाइफ में आते जाएंगे। तो कुछ इस प्रकार के रिजल्ट Rahu 9th house में देंगे जब भी वो आपके D9 chart में आते हैं।